आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ ऐसी दाल जो बहुत ही टेस्टी होती है। टेस्टी के साथ साथ ये बहुत ही हेल्दी होती है, जिसमें बहुत सारे विटामिन पाए जाते हैं। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हेलो मेरे यूट्यूब फैमिली, नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो यहाँ मैं ली हूँ चिकना, जिसे इसे अलसी भी कहते हैं। तो हम लोग इसे हमारे घर तरफ झारखंड में इसे चिकना कहा जाता है। इसी की मैं बना रही हूँ दाल। तो चिकना का झोल कहा जाता है इसे देसी भाषा में, बट इसे स्टैंडर्ड में इसे चिकना का दाल कहा जाता है। तो आज मैं बना रही हूँ चिकना का झोल। तो यहाँ पे मैं ली हूँ देखिए इस प्रकार की छन्नी। इसमें हम सबसे पहले इसे इस तरह से छान लेंगे, जिससे क्या होगी ना, इसमें जो भी छोटी छोटी मिट्टी वगैरह है वो निकल जाएंगी। आप चाहे तो इसे धो करके भी डायरेक्ट कढ़ाई में भून सकते हैं, वो उससे सारे मिट्टी जो है गल जाएंगे। लेकिन मैं यहाँ पे इस प्रकार से करके निकाल लूँगी तो सारे जो मिट्टी है इसमें निकल जाएंगे, क्योंकि ये खेत में तैयारी होती है इसीलिए इसमें थोड़ा मिट्टी वगैरह रहता है। तो देखिए यहाँ पे इस तरह से है ना, ये सारे मिट्टी जो हमारे छन्नी से निकल गए हैं। तो अब हम इसे भून लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने रख लिया है चिकना को अच्छे से साफ करके। कढ़ाई को हमने रख दिया गर्म होने, कढ़ाई गर्म हो गई है। अब इसमें हम डाल दिए हैं चिकना को। तो आप जितना दाल चाहें उतना बना सकते हैं अपने फैमिली के हिसाब से। तो चिकना को हम भून लेंगे, थोड़ा सा भी इसे गर्म होने देंगे और इसे थोड़ा सा सावधानी से भूनें। जब ये चटकने लगे तो उसे ढक करके भूनें, नहीं तो ये पड़ेगी। तो देखिए यहाँ पे चटकने लगी तो हम यहाँ पे इसे ढक्कन ढक के और इसे भून लेंगे मीडियम फ्लेम कर करके। तो देखिए इस प्रकार से किस तरह से अपने ही फूट रही है। देखिए तो जब सारे हमारे जो है ये चिकना अलसी अच्छे से फूट जाएगी ना, तो हमारा चिकना जो है वो अच्छी तरह से भून के तैयार हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पे हमारे चिकना भुजा गया है। अब हम इसे मिक्सी में महीन करके पीस लेंगे। तो चलिए पीस लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमने मिक्सी में इसे महीन करके पीस लिया है। इसे मोटा नहीं रखे हैं हम। अगर थोड़ा सा आपका मोटा है तो उसे आप छन्नी से आप छान करके निकाल सकते हैं, लेकिन हल्का मोटा है तो कोई दिक्कत नहीं है, वो दाल में बन जाती है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है बनाने में दाल। तो इस प्रकार की छन्नी से आप इसे छान लें। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने एक छोटा जैसा हंडी लिया हुआ है। देखिए इस तरह से आप चाहें तो गम इस प्रकार से जो बर्तन आते हैं ना, देखिए, इस तरह से आप भी ले सकते हैं बर्तन, इसमें भी बना सकते हैं, कढ़ाई में भी बना सकते हैं, लेकिन हांडी में क्या होती है, बनाने से उसका गैस जो है बाहर नहीं निकलेगा और बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होगी। तो यहाँ पे हमने चिकना जो पीस के रखा हुआ था सारे को हम डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने डाल दिया है हांडी में चिकना को। अब इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हम थोड़ा सा कलर के लिए डाल रहे हैं और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे इसमें। अब इसमें पानी डाल के हम इसे अच्छे से मिला लेंगे, जिससे कि इसमें गांठें ना रहे। इसलिए तो यहाँ पे हमने एक लीटर पानी लिया हुआ था, आधा हमने डाल दिया और इसे मिला लेंगे हम। और इसे ज़्यादा पकाने की कोई ज़रूरत नहीं फ्रेंड्स, पाँच मिनट में ही हमारी ये दाल बनके तैयार हो जाती है। और अगर इसे आप ज़्यादा पकाएंगे, दस से पंद्रह मिनट तक पकाते रहेंगे ना, तो ये पूरा जिस तरह से भिंडी काटने के बाद धोने के बाद हो जाते हैं ना, चिपचिपा टाइप का, उस टाइप का ये हो जाता है। तो उस टाइप का खाने में ठीक नहीं लगता है। तो यहाँ पे देखिए हमने घोल लिया है, इसमें अब डाल देंगे हम पानी को, जो बचा हुआ पानी है सारे पानी को हम डाल देंगे इसमें दाल में। और इसे अब हम चढ़ा देंगे गैस पे, मिला लेंगे। और मिलाने के बाद हम इसे गैस पे रख देंगे पकने के लिए। तो चलिए अब हम गैस को जला लेते हैं। तो देखिए गैस को हमने जला लिया, इस पे हमने रख दिया पकने के लिए दाल को और इसमें हम लगा देंगे ढक्कन। तो जब तक हमारी एक उबाल आएगी इसमें ना, इधर हम देखिए यहाँ पे एक अचार लिए हुए हैं, खटाई आम का अचार है ये, इसे हम चूर कर लेंगे। आप चाहे तो इसे पूरा भी डाल सकते हैं, बट मैं यहाँ पे इसे थोड़ी सी हाथों से से चूर कर लूँगी। इसमें पानी डाल देंगे हम थोड़ा सा और इसे मिला लेंगे पानी डाल करके। तो देखिए यहाँ पे हमने हाथों से मिला लिया है। अब इसके बाद हम यहाँ पे देखिए ये जो हम रखे हुए हैं दाल को पकने के लिए, इसी में हम डाल देंगे ये अचार को। तो आपको अगर खट्टा ज़्यादा पसंद है तो एक के जगह आप दो भी ले सकते हैं। तो अब हम इसे ढक दिए हैं और ढक के इसे पकने देते हैं। तो देखिए दाल हमारी पक रही है। इसे हम बीच में चला लेंगे, जिससे क्या अंदर जो हमारे तल में वो चिपके नहीं लगे नहीं, इसलिए गैस का फ्लेम हमने मीडियम कर दिया है और इसे बराबर हमें इस प्रकार से चलाते रहेंगे।
थोड़ा सा ये पक जाए ना, उसमें हम मसाले को ऐड कर देंगे। तो इसमें हमें कोई ख़ास मसाले की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। तो अभी हम इसे ढक देते हैं और इसे अच्छे से उबलने देते हैं। जब ये अच्छे से उबल जाएगी ना, उसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए, ये अच्छे से उबल रही है दाल हमारी। देखिए, अब इसमें हम मसाले डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम लहसुन और लाल मिर्च का पेस्ट दो चम्मच इसमें ऐड कर रहे हैं। और इसमें हमें कोई भी मसाले की ज़रूरत नहीं है। लहसुन, लाल मिर्च का पेस्ट डालेंगे ना तो ये और भी टेस्टी लगेगी खाने में। तो अब हम इसे ढक देंगे और एक बार ही उबलने देंगे। ज़्यादा इसे बिल्कुल भी नहीं पकाएँगे। इसे अच्छे से हमें मिला लेना है। अब हम इसमें ढक्कन ढक करके और इसे पका लेंगे। इसे कुकर में बिल्कुल भी ना बनाएँ। तो चलिए इसे पकने देते हैं। तो देखिए दाल हमारी जो है पक गई है और बन के भी हो गई है तैयार। तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स कितनी अच्छी तरह से हमारी दाल बन गई है। कुकर में पकाने से क्या होता है, इसका जो गैस है ना वो उड़ जाएगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा खाने में। और इस तरह से हम मंडी में बना के ढक ढक के पकाएँगे, इसका स्वाद बिल्कुल बरकरार रहेगा। चलिए अब हम इसे छौंक लेते हैं। यहाँ पे हम थोड़ा सा देख लेते हैं, चेक करके इस तरह से भी आप चेक कर सकते हैं। थोड़ा सा हाथों में इस प्रकार से लेकर के। इसमें कोई भी चेक करने की ज़रूरत नहीं है। पाँच मिनट आप इसे पानी डाल के पका लें, दाल हमारी तैयार हो जाती है। अब हम यहाँ पे बंद कर दिए हैं गैस को और अब हम इसे छौंक लेंगे। तो यहाँ पे हमने डाल डाल दिया है तेल को डब्बों में, इसमें पकने देते हैं हम। और छौंकने के लिए हमें जो सामान चाहिए वो मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ हमने दो तीन कलियाँ ली हूँ लहसुन को, जिसे हमने बारीक कट कर लिया है, और एक सूखी लाल मिर्च, और हमें इसे कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अब तेल को हम गरम होने देंगे। तेल गरम जब हो जाए उसमें हमने डाल दिया लहसुन को और लाल मिर्च को डाल डाल करके हम इसे पका लेंगे। तो अब गैस को हमने बंद कर दिया और अब हम इसे दाल में तड़का लगा लेंगे या छौंक देंगे, आप जो भी बोलते हो। तो यहाँ पे देखिए दाल का ढक्कन हम थोड़ा सा हटा देंगे और बस इसमें हम डाल देंगे। देखिए उसके बाद तुरंत ही इसमें हम ढक्कन को लगा देंगे। बस एक मिनट तक इसे छोड़ देंगे और फिर मिला देंगे। तो दाल हमारी है बनके तैयार, जो है बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी।
तो यहाँ पे हम कटोरी में निकाल लेते हैं सर्व करने के लिए। तो यह दाल गर्मी के दिनों में बहुत ही खास करके बनाई जाती है और गर्मा गर्म चावल के साथ दाल आप सर्व करें। यहाँ चावल ली हूँ, पतला वाला आलू का भुजिया और यहाँ पे छोटा वाला आलू का भुजिया ली हूँ और थोड़ा सा पापड़। तो खास करके ये वाली जो भुजिया है ना फ्रेंड्स, इसी के साथ ये दाल को खाया जाता है। जब भी इस वाले दाल को बनाए तो ये पतला वाला भुजिया नहीं, उस टाइप से छोटा वाला भुजिया और ये दाल आप बना के खा सकते हैं। यहाँ पे मैं थोड़ी सी पापड़ ली हूँ। तो इसे आप चिकना का झोल, चावल या भुजिया के साथ सर्व करें, बहुत टेस्टी लगती है खाने में उस टाइप का भुजिया के साथ। तो मेरी वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, bye bye, take care friends.